पहली बार साउथ अफ्रीका में पाया गया कोरोना वायरस का OMICRON वैरिएंट इतिहास का सबसे तेज फैलने वाला वायरस साबित हो चुका है। इसकी संक्रमण फैलाने की क्षमता हैरानजनक है। दुनिया भर में इसके फैलने के बाद इस समय औसतन 12 से 13 लाख नए संक्रमित हर रोज सामने आ रहे हैं। वहीं जान लेने के मामले में OMICRON कितना खतरनाक हो सकता है, अभी इस पर रिसर्च चल रही है। और इसी बीच फ्रांस से कोरोना के एक और नए वेरिएंट की खबर आई है। वहां के एक संस्थान ने इसकी खोज की है। अस्थायी तौर पर इसे IHU variant नाम दिया गया है। फ्रांस के वैज्ञानिकों ने बताया है कि फिलहाल 12 मरीजों में इस वेरिएंट को देखा गया है। उनका कहना है कि IHU में OMICRON से भी ज्यादा म्यूटेशन है। आपको बता दें कि विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि WHO कोरोना के हर नए वेरिएंट को दो कैटेगरी में रखता है, एक वेरिएंट ऑफ कंसर्न और दूसरा वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट। ज्यादा खतरनाक वेरिएंट ऑफ कंसर्न की श्रेणी वाला वेरिएंट माना जाता है। OMICRON को भी इसी श्रेणी में रखा जाता है।